हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने किचन Pratyansh Kitchen में। तो फ्रेंड्स, रमजान स्पेशल में आज हम आप सबके लिए लेके आए हैं शाही टुकड़ा पॉकेट की रेसिपी। इस वीडियो में हम रबड़ी बनाना भी सीखेंगे और ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनता है। मतलब एक बाइट लेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा और मन करेगा कि और खाते जाएं। बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाने में भी बहुत आसान है और ये बहुत जल्दी बन के तैयार भी हो जाते हैं। और ये देख सकते हैं हमारा शाही टुकड़ा पॉकेट कितना मस्त बन के तैयार हुआ है, बहुत ही टेस्टी। तो चलिए बिना देर करते हुए इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं बनाना। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही दूध उबालने के लिए रख दिया था। एक लीटर मैंने यहाँ पे दूध लिया था जिसका हम रबड़ी बनाएंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है तो मैंने आधे पर से दिखाया है। यहाँ पे जो दूध की क्वांटिटी है आधा कम हो चुका है। जब तक ये दूध हमारा रबड़ी में बदलता है तब तक हम ये ब्रेड देख लेते हैं कि इसको मैं पॉकेट की तरह कैसे बनाना है। तो यहाँ पे आपको ताज़े ब्रेड का इस्तेमाल करना है, बासी जो ब्रेड पुराना हो जाता है उसका यूज़ नहीं करना है आपको। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि चकला बेलन से इस जो ब्रेड है उसको ना थोड़ा सा हम फैला देंगे, थोड़ा पतला हो जाएगा तो बनाने में इजी हो जाता है। आप चाहें तो इसका कॉर्नर भी निकाल सकते हैं, लेकिन आप जब कॉर्नर रखेंगे ना तो जो पॉकेट बनेगा देखने में काफ़ी टेम्पटिंग लगता है। तो बीच से ऐसे कट कर देंगे देखिए। और यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा हम पानी लगा के, आप चाहें तो ऑयल ब्रश जो आते हैं उससे भी लगा सकते हैं, हाथ से लगा सकते हैं या फिर स्पून से ऐसे करके लगा सकते हैं। उसके बाद से दोनों कोनों को ऐसे ज्वाइंट कर देना है और इसके ऊपर दूसरे कोने को ऐसे लगा देना है और नीचे से आपको अच्छे से प्रेस कर देना है कि जो भी हम रबड़ी इसमें ऐड करें वो नीचे ना गिरे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसे ही आपको सारे पॉकेट बना के और रेडी करने हैं। एक पॉकेट हम आपको और बना के दिखाते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने बड़ा वाला जो ब्रेड होता है ना उसका यूज़ किया है। अगर आप छोटा वाला ब्रेड यूज़ करेंगे ना उसका और भी ज़्यादा परफेक्ट, देखने में काफ़ी वो टेम्पटिंग लगता है, बट मिला नहीं, बड़ा वाला ही मिला तो मैंने इसी का बनाया। थोड़े से बड़े साइज़ में बनते हैं और छोटा वाला यूज़ करेंगे तो देखने में काफ़ी छोटे-छोटे सुंदर से लगते हैं। तो आप, आपको जो भी मिले उससे आप बना सकते हैं। देखिए तो ये हमारा दो पॉकेट ऐसे शाही टुकड़ा का तैयार हो चुका है, ये देख सकते हैं, और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं ये। ऐसे आपने सारे शाही टुकड़ा पॉकेट बना के और रेडी कर लेंगे। देख सकते हैं देखने में ये काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो इसे ना अब हम फ्राई कर लेंगे घी या तेल में। आपको यहाँ पे फ्लेवर वाला जो ऑयल होता है उसका यूज़ नहीं करना है। ये देखिए हमने सारे बना के और तैयार कर लिया। यहाँ पे हमारी जो रबड़ी है वो भी बन के रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पे आप चाहें ना तो चीनी भी ऐड कर सकते हैं, मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है। और ये देख सकते हैं हल्का सा आप चीनी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम चाशनी में जो शाही टुकड़ा है उसको डिप करेंगे तो उसमें ज़रूरत नहीं होती, लेकिन आपको अगर मीठा चाहिए तो आप डाल सकते हैं।
और एकदम सिंपल सा मैंने रबड़ी बना के और रेडी कर लिया है। ये ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा तो बस इसी कंसिस्टेंसी पे हमको उतार देनी है। यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले लिया, कढ़ाई में घी ऐड किया है। जो मीठी चीज़ होती है ना वो घी में ही अच्छी लगती है, तो मैंने घी यूज़ किया। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और हाई फ्लेम पे इसे आपको ना दोनों तरफ गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेना है। और यहाँ पे देखिए एक तरफ ये सिक जाए तो अच्छे से फ्लिप कर दें। और देखिए अभी अच्छे से ये सिका नहीं है तो थोड़ा देर इस तेल में हम इसे रहने देंगे घी में। उसके बाद से जब कलर इस पर अच्छा आ जाएगा तो हम निकाल देंगे। ये देखिए, तो आप देख सकते हैं जो कलर है इसका बहुत ही अच्छा आ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे निकाल लेंगे, जो इसमें ऑयल है थोड़ा सा ऐसे कर देंगे कढ़ाई के पास, तो ऑयल जो है निकल जाएँगे आराम से। और ऐसे अपने सारे शाही टुकड़ा पॉकेट बना के और रेडी कर लेंगे। एक बैच में आपको और दिखा दे रही हूँ। और हाई फ्लेम पे ही आपको करना है, फटाफट हो जाते हैं, कलर आ जाते हैं, क्योंकि हमें इससे ना पकाना है, कुछ भी नहीं करना, बस आपको इस पर कलर लाना है। ये देख सकते हैं। तो शाही टुकड़ा की मैंने पहले भी रेसिपी दी हुई है, तो आप उसे भी चेक कर सकते हैं। ये मैंने शाही टुकड़ा पॉकेट बनाया, वो शाही टुकड़ा है। अब उसे डिप करने के लिए मैंने यहाँ पे चाशनी बनाई है। तो मैंने यहाँ आधा कप का मेज़रमेंट से लिया है, तो एक कप मैंने पानी डाला है और आधा कप मैंने मिश्री यहाँ पे यूज़ करी, क्योंकि बड़े-बड़े टुकड़े हैं तो मैंने आधा कप ही यूज़ किया है। और अगर चीनी आप यूज़ कर रहे हैं तो सेम क्वांटिटी, जितना पानी उतना आपको चीनी ऐड करना है। यहाँ पे फ्लेवर के लिए मैंने इलायची ऐड कर दी, आप चाहें तो केसर भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम अपनी चाशनी को चेक कर लेते हैं। चिपचिपी सी आपको चाशनी रखनी है, जैसे रसगुल्ला या फिर जलेबियों का होता है। ये हाथों में ऐसे करेंगे ना तो आपको चिकना सा महसूस होगा, ऑयली टाइप में। देखिए चिपचिपी सी हमारी जो चाशनी है बन के रेडी हो चुकी है। तो अब गैस के फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद आप क्या करें कि जो हमने फ्राई करके अपने शाही टुकड़ा को, जो पॉकेट शाही टुकड़ा पॉकेट है, उससे डिप करेंगे और तुरंत ही निकाल लेंगे, क्योंकि ये थोड़े से मैसी हो जाते हैं। लेकिन इसे इसे हमने फ्राई किया है तो इतना जल्दी नहीं होते, लेकिन हल्की फुल्की जो चाशनी है ना वो मैंने गर्म ही रखी है, इसीलिए मैंने तुरंत डाल रही हूँ और तुरंत ही निकाल ले रही हूँ, देख सकते हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा देर तक इसे डिप नहीं करना है इसमें, नहीं तो बाद में जाके मैसी हो जाते हैं थोड़ी देर बाद। और चाशनी को आपको हल्की गर्म ही रखनी है। मैंने यहाँ साइड में रबड़ी भी रखा है, देख सकते हैं। एक एक करके सारे जो शाही टुकड़ा हैं उसे हम डिप करके और एक प्लेट में निकाल लेंगे। उसके बाद से इसके अंदर हम रबड़ी ऐड करेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे निकाल लिए हैं। और इसमें जितना आपके जो ये पॉकेट है शाही टुकड़ा का, जितना रबड़ी आता है उतना इसमें ऐड कर दें। ये देखिए ये बहुत ही मज़ेदार लगते हैं, आप ज़रूर से एक बार ट्राई कर, करें।
यहाँ पे सारे जो शाही टुकड़ा पॉकेट है सारे में मैंने रबड़ी भर दिया है। अब ऊपर से मैंने स्प्रिंकल कर दिया है पिस्ता, ताकि देखने में भी काफ़ी अच्छे लगे। और ये जो हमारा शाही टुकड़ा है, शाही टुकड़ा पॉकेट बोल सकते हैं, ये बन के रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, ये मेरी वीडियो आपको कैसे लगेगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। Thank you.